तो अभी हम लोगों के पास जो जानकारी है वो पुख्ता जानकारी नहीं है कि वो जहरीली शराब से मौत हुई है।
Bihar में जहरीली शराब से मौतों का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है, 40 के पार आंकड़ा पहुंच चुका है। लेकिन Bihar सरकार के मंत्री और Bihar सरकार जो है वो सीधे तौर पर अपनी पीठ थपथपाने में लगी है और कह रहे हैं भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी कि जहरीली शराब से शराबबंदी को कानून को ना जोड़े। मीडिया जब भी ऐसी कोई घटना होती है तो जहरीली शराब को शराबबंदी कानून से जोड़ देती है। मुख्यमंत्री लगातार इसको लेकर जागरूकता अभियान कर रहे हैं और जागरूकता किया जा रहा है, उसके बावजूद भी आप लोग इस तरीके से जोड़ते हैं तो कहीं से उचित नहीं है। Bihar में कई कानून हैं, हत्या लूट जैसी कानून बने हुए हैं, उसके बावजूद भी घटती है कि नहीं। ऐसे कुछ लोग मानसिकता के हैं जो इस तरह के प्रवृत्ति के लोग काम करते हैं, तो इसे शराबबंदी कानून से ना जोड़े और सरकार अपनी पीठ थपथपाने में लगी हुई है और सीधे तौर पे कह सकते हैं पल्ला झाड़ने में लगी हुई है सरकार। क्या कुछ कहा है भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने जहरीली शराब पर बयान देते हुए, जरा पहले वो आप सुन लें।
तो अभी हम लोगों के पास जो जानकारी है वो पुख्ता जानकारी नहीं है कि वो जहरीली शराब से मौत हुई है, इसलिए इसको ये कहना कि जहरीली शराब से मौत हुआ हमको लगता है उचित नहीं है। लेकिन फिर भी अगर जहरीली शराब से भी मौत हुआ है तो ऐसा नहीं है कि एक हमारे हम देखते हैं कि जब जब जहरीली शराब से कुछ घटनाएं होती हैं या मौत होती है तो हमेशा प्रेस के लोग उसको शराबबंदी से जोड़ते हैं। ये शराबबंदी से जोड़ने का मामला नहीं है। इस देश में जहाँ जहाँ शराब चालू है, शराबबंदी नहीं है, वहाँ भी जहरीली जहरीली शराब से लोग मरते हैं। जहरीली शराब बनाने वाले एक डिफरेंट काइंड के सोसाइटी में लोग हैं, जो गंदे लोग हैं, वो अब पैसा अर्न करने के लिए जहरीली शराब बनाते हैं और लोगों को उनको ये नहीं पता होता कि ये जहरीली है, लेकिन जो बनाने का प्रोसेस है उसमें वो जहरीला होता है और जो लोग पीते हैं उन उनकी मौत होती है। और जब ये मालूम है कि सरकार इतनी सख्त है इस प्रदेश में ये शराब पीने के प्रति, तो आप जहरीली शराब क्यों पी रहे हैं? ये एक प्रश्न है ना। तो इसको बार बार इस तरह से शराबबंदी के साथ इसको नहीं अटैच करने की आवश्यकता है। ये कुछ लोग सोसाइटी में है, रेप, मर्डर, डकैती, ये सब बैन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन फिर भी तो होता ही है ना। तो शराबबंदी के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी और हम सरकार, हम लोग सब लोग शराबबंदी के लिए लोगों को कॉन्शियस कर रहे हैं, जागृत कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि और ज़्यादा से ज़्यादा जागृत करें। जितना ज़्यादा जागृत करेंगे उतना ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होगा। लेकिन फिर भी सोसाइटी में कुछ तरह के लोग होते हैं।
अच्छा, अब अमेंडमेंट करने की भी तैयारी चल रही है, उसको उस अमेंडमेंट को कैसे देखें, क्योंकि लगातार कुछ ना कुछ अमेंडमेंट हो रहा है।
नहीं, अमेंडमेंट किया जा रहा है इसलिए कि बार बार न्यायालय के तरफ से, सुप्रीम कोर्ट के तरफ से भी ये बात आ रहा है कि जिस तरह का कानून है उस कानून में हाई कोर्ट से लेकर के सुप्रीम कोर्ट पे बहुत प्रेशर है, तो उसको कैसे हम मिनिमाइज़ कर सकें, शराबबंदी कानून भी इफेक्टिव रहे और साथ साथ हम उसको मिनिमाइज़ भी कर सकें, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम अमेंडमेंट आया है।
तो आपने सुना कि किस तरीके से जहरीली शराब पर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी बसते हुए नजर आए और सरकार की पीठ थपथपा ली उन्होंने, लेकिन मौतों का आंकड़ा बढ़ता चला जा रहा है। अब आगे की अपडेट्स के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें द।